नमस्कार आप सभी आगनबारी बहनों का हमारे इस नए वीडियो में स्वागत है तो जैसे कि पोशन ट्रेकर एप में नए अपडेट आये हुए हैं जैसे कि लभार्थी का अधार फेरिफिकेशन करना है जितने भी लभार्थी हैं उन सभी का अधार फेरिफिकेशन करना है उसके बाद सभी लभार्थियों का मोबाईल वेरिफिकेशन करना है, जो कि ये सारे काम जो आये हैं, तो आवन बारी वर्करों के लिए और भी जिम्मेदारी बढ़ गई है, क्योंकि पहले तो देखिए इसमें ऐसा था, जो भी लभार्थि हैं, उनका कुछ भी चेंज करना चाहते थे, तो हम लोग असानी से कर लेते थे, क्योंकि आपको लभार्थि के मोबाईल पे OTP जाएगा, कुछ भी चेंज करने के लिए, तो उसको OTP डालने के बाद ही, आप लोग कुछ भी चेंज कर पाएंगे, और चलिए मैं आपको इस वीडियो में आपको बताऊंगा, कि जो Home Visit का Option दिया गया है, तो जैसे कि आप अपना Potent Tracker App ओपन करते होंगे, तो यहाँ पे Beneficiary Registration और Home Visit, दो Option दिखाई दे रहे होंगे, तो आज मैं आपको Home Visit वाले Option को बताऊंगा, कि आपको लभार्ती के घर पे जाकर किस परकार से Home Visit करना है, और जो भी लभार्ती है, उनका डेली Home Visit करने के लिए आपको यहाँ पे सिचूल दिया जाएगा, कि आज आपको इस लभार्ती के घर पे जाके Home Visit करना है, तो वीडियो में बने रहे हैं, वीडियो को एंड दक जरूर देखिए, तो वीडियो पसंद आए, तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपके एक लाइक करने से हमें बहुत ज़्यादे मोटिवेट मिलता है, और हम आपके लिए इस परकार से नए-नए वीडियो लेके आते रहते हैं, और जो लोग भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं, वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं, तो जैसे कि यहाँ होम विजिट वाले अप्शन पर हम लोग जैसे ही किलिक करते हैं, तो किलिक करने के बाद यहाँ पर जो जो लभार्थी हैं उनका अप्शन सो हो जाएगा, तो अब आपको देखना है कि किस लभार्थी में नंबर दिखा रहा है कि आपको होम विजिट करना है, देखिए यह जो दो लभार्थी हैं, इनको कुछ भी इसमें सो नहीं हो रहा है, तो अभी इसमें हमको होम विजिट नहीं करना है, तो आपको मैं बताऊंगा कि home visit के साथ साथ कि आप लोग जब भी home visit कीजिएगा तो उस समय उस लभार्थी का जो mobile verification है आप लोग उस लभार्थी का mobile verification भी कर लिजिएगा इससे क्या होगा कि आप लोग home visit करने जाएंगे तो उस लभार्थी घर पे जाएंगे ही और उसके साथ साथ उनका mobile पे जो verification code जाएगा वहाँ से आप लोग आसानी से उनका verification कर सकते हैं तो चलिए अब आपको हम बताते हैं कि किस परकार से home visit करना है किस परकार से जो सिचूल है वह आपको दिया जाएगा daily work करने के लिए तो देखिए यहाँ पे due today का option दिखा रहा है तो due today में जो लभार्थी का home visit करना होगा आज के दिन उसका यहाँ पे दिखाएगा कि आज आपको इस लभार्थी के घर पे जाके home visit करना है उसके बाद यहाँ पे upcoming है यानि कि total 9 लभार्थी है और 9 लभार्थी में देखिए 8 upcoming है और एक जो लभार्थी दिखा रहा है वो यहाँ पे late हो चुका है यानि कि उसका date आगे बढ़ चुका है उस date को home visiting नहीं हुआ है तो इस परकार से आप लोग नीचे देखेंगे कि कि किस तारीक को हमको किस लभार्थी के घर पे जाना है और home visit करना है और जैसे कि यहाँ पे जो late वाल option दिखा रहा है कि मानली जी अगर आप लोग जो date दिए गया था जैसे कि यहाँ पे 31.8.2020 किस का date दिए गया था कि इस लभार्थी के घर पे जाके home visit करना है बट किसी कारण वस वहाँ पे नहीं जा पाए तो उसके लिए यहाँ पे जो आई बटन दिखा रहा है यह इस आई वाले बटन पे किलिक कर देना है किलिक करने के बाद यहाँ इंटर visit date पूछ रहा है यानि कि आप लोग उसके घर पे कब गए उसका यहाँ पे date पुछ रहा है तो जिस तारीक को आप लोग उसके घर पे जाएंगे जो लेट हो गया है तो उसको उसके लिए यहाँ पे calendar खुल जाएगा और सिर्फ और सिर्फ वहाँ पे वही date सो करेगा जह दिन आप लोग उस लभार्थी के घर पे home visit करने जा जाएगा तो जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे इस लभार्थी का एक लेट में दिखा रहा था वह यहाँ से हट चुका है तो इसी परकार से आप लोग जो भी लेट हो जाता है किसी कारण वस तो इस परकार से आप लोग उसको यहाँ से उसका verification करके मतलब home visit करक हटा सकते हैं उसके बाद जो भी और भी मोडूल है जैसे कि जो बच्चे का मोडूल है उस मोडूल में भी आपको यहाँ पे टच करना है टच करने के बाद यहाँ पे सभी details दिखाएगा कि आज इनके घर पे जाना है इस बच्चे का home visit करना है लेट वाले जो option दिखा रहा है उसको आप लोग किस परकार से करेंगे वो तो मैंने बता ही दिया तो जैसे कि सभी लभारतियों में इस परकार से जाके आपको home visit करना है तो आप सभी को यह वीडियो कैसा लगा और आगनबारी सेविकाओं से जनना चाहता हूं क्या उनका पीछे वाला हाजरी जो हाजरी आप सभी का नहीं बन रहा है तो आप लोग इस वीडियो के नीचे कमेंट किजिए कमेंट करने के बाद मैं आप सभी को एक अलग से सेपरेट वीडियो बना दूँगा जिसमें कि आप सभी आगनबारी सेविकाओं का जिनका पीछे का हाजरी छूट गया है वो नही बना पा रही है तो आप लोग उससे आप लोग हाजरी बना सकती है इसके लिए आप कमेंट जरूर कीजिए तो मिलते हैं फिर किसी नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद जैहिंड